Hello guys, welcome to GYANM. हमारा टॉपिक चल रहा है जी parametric and Non Parametric Test का। ये दोनों टेस्ट हम कब यूज़ करते हैं? जब हमने क्या टेस्ट करना हो, हाइपोथेसिस टेस्ट करना हो, राइट। कल हमने डिस्कस किया था जी टी टेस्ट और एफ टेस्ट, जो कि हमारे पास क्या है, हमारे parametric test. Non parametric test कौन सा है मेरे पास? काई स्क्वायर। हमने एक और चीज़ जो है यहाँ पे बतानी है कि जो parametric टेस्ट है वो किस पे बेस्ड होता है? इंटरवल पे। और जो Non Parametric है वो मेरे पास किसके ऊपर बेस्ड होता है? ऑर्डिनल स्केल पे, है ना। इंटरवल स्केल और ऑर्डिनल स्केल का क्या मतलब है? इंटरवल का मतलब है कि कोई चीज़ जैसे रेंजेस हम मेजर करते हैं कि ज़ीरो टू फाइव हंड्रेड, तो उसका जो डिफरेंस है वो सेम आता है, तो we call it as interval के बेसिस पे हम लोग मेजर करते हैं parametric टेस्ट को। ऑर्डिनल मतलब हो गया रैंक वाइज, जब आप किसी चीज़ को रैंक के अकॉर्डिंग, उसके स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग जो मेजर करते हैं तो हम लोग उसको क्या बोल देते हैं? ऑर्डिनल। तो Non Parametric को हम मेजर करते हैं ऑर्डिनल स्केल पे, और parametric टेस्ट को जो कि आपके टी टेस्ट, एफ टेस्ट और जेड टेस्ट हैं, इसको आप मेजर करते हो इंटरवल बेसिस पे। तो today we will discuss the topic that is Z test, right. चलिए जी, जेड टेस्ट क्या होता है मेरे पास? जो हमारे पास टी टेस्ट और एफ टेस्ट थे वो मेरे पास क्या था? स्मॉल सैंपल टेस्ट, ठीक है, वो हमारा टॉपिक कवर अप हो गया। आज जो है हम लोग डिस्कस करेंगे large sample test. Large sample में हमारे पास एक ही चीज़ आती है, एक ही टेस्ट है, that is your Z test, ठीक है। ये कब लगता है? जब आपके पास जो एन है, मतलब जो पॉपुलेशन का साइज है, अगर ग्रेटर देन क्या होगा थर्टी, तो आप क्या लगाओगे? आपका लार्ज सैंपल टेस्ट, राइट। एक पॉइंट तो ये हो गया। और उस लार्ज सैंपल टेस्ट का नाम क्या है? जेड टेस्ट, राइट। तो Z test is a large sample test, it is given by R A Fisher. तो आपका एफ टेस्ट और जेड टेस्ट किसने दिया है? आर ए फिशर ने। जो हमारा टी टेस्ट है वो किसने दिया है? विलियम गॉसेट ने इन 1908, राइट। अच्छा, अभी हमने डिस्कस किया टी टेस्ट, एफ टेस्ट और जेड टेस्ट क्या है मेरे पास parametric. तो Z test is a parametric test, क्योंकि ये पैरामीटर्स पे बेस्ड है और हम इसको कैसे मेजर करते हैं? इंटरवल बेसिस पे, राइट। यूनिवेरिएट स्टैटिस्टिकल एनालिसिस क्या होता है? देखो यहाँ से भी पेपर में बहुत बार क्वेश्चन आता है यूनिवेरिएट। पहले टाइप ऑफ एनालिसिस देख लेते हैं। मैं आपको पहले वो कराती हूँ कि यूनिवेरिएट और बाइवेरिएट टाइप ऑफ एनालिसिस हैं कौन से कौन से। हमारे पास यहाँ पे थ्री टाइप ऑफ एनालिसिस हैं, राइट। तीन तरीके के जो एनालिसिस हैं वो कौन से कौन से हैं? यूनिवेरिएट, बाइवेरिएट और कौन सा? मल्टीवेरिएट। ध्यान से देखना, जो यूनी है, है ना, यूनी का मतलब क्या होता है? वन।
Uni means one, bivariate मतलब टू, मल्टीवेरिएट मतलब टू और मोर। तो जब भी कोई भी चीज़ को हम मेजर करेंगे, एग्जामिन करेंगे सिर्फ एक इंडिविजुअल चीज़ के ऊपर, मतलब एक इंडिविजुअल that is one, तो हम लोग उसको बोल देते हैं यूनिवेरिएट एनालिसिस। मान लो हम लोग एग्जामिन कर रहे हैं हाइट ऑफ कॉलेज स्टूडेंट्स, या फिर सिर्फ एक ही चीज़ को, या फिर उनके वेट्स को चेक कर रहे हैं, तो हम लोग उसको क्या बोल देंगे कि ये चीज़ क्या है, यूनिवेरिएट एनालिसिस है। तो यूनिवेरिएट एनालिसिस क्या है, examination of the distribution of cases only on one variable at a time. तो आप एक ही टाइम पे एक ही चीज़ को देखते हो, मतलब दो चीज़ों का ना लेके सिर्फ एक ही चीज़ को जब हम एग्जामिन करते हैं, we call it as univariate. तो जो आपका जेड टेस्ट है वो किस पे बेस्ड है, यूनिवेरिएट स्टैटिस्टिकल एनालिसिस पे बेस्ड है। I hope it is clear. चलिए, बाइवेरिएट का क्या मतलब है, जब आप साइमल्टेनियसली साइड बाय साइड दो चीज़ों के वेरिएबल को क्या करते हो, कंपेयर करते हो। अब देखो डिफरेंस क्या है यूनिवेरिएट और बाइवेरिएट में। यूनी मीन्स होता है वन, मतलब आप एक ही चीज़ को एग्जामिन कर रहे हो। बाइवेरिएट का मतलब है साइमल्टेनियसली दो चीज़ों को। तो जब दो चीज़ों को आप, अ, रिलेशनशिप उसका चेक करोगे तो एक तो आपको उसको रिलेशनशिप बताएगी, प्लस कॉज एंड इफेक्ट बताती है, जो कि आपके यूनिवेरिएट में वो चीज़ नहीं बताती, क्योंकि यूनिवेरिएट में आप सिंगल और इंडिविजुअल चीज़ को ही क्या करते हो मेजर, जैसे हाइट ऑफ कॉलेज स्टूडेंट। तो जैसे यहाँ पे बाइवेरिएट में जब आप कंपेयर करोगे, रिलेशनशिप चेक करोगे, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे ले लिया कि हमने एक कॉलेज के अंदर जेंडर और हाइट चेक करी, जेंडर में मेल और फीमेल आ गया हमारे पास, राइट, और हाइट में उन कैंडिडेट्स की क्या ले ली हमने, उस जेंडर वाइज क्या ले ली, हाइट। तो मतलब हम इफेक्ट देख सकते हैं, इम्पैक्ट भी देख सकते हैं, रिलेशनशिप शो करता है कि इतने से इतनी एज के बच्चों की इतनी हाइट होती है, इतने से इतनों की इतनी है, राइट। तो ये मेरे पास क्या हो गया, बाइवेरिएट एनालिसिस, जब आप दो वेरिएबल्स के रिलेशनशिप या फिर कॉज एंड इफेक्ट को क्या करते हो check. Next we have multivariate analysis. Multivariate analysis क्या होता है गाइस, जब आप दो, दो या दो से ज़्यादा, अ, चीज़ों को, वेरिएबल्स को साइमल्टेनियसली रीड आउट करते हो, एग्जामिन करते हो, we called it as by multivariate. So examination more than two variable simultaneously we call it as multivariate analysis. For example, पहले ही मैंने यूनिवेरिएट में एनालाइज किया सिर्फ और सिर्फ हाइट को, राइट। दूसरे बाइवेरिएट में मैंने जेंडर और हाइट को एनालाइसिस किया। अब मल्टीवेरिएट में मैं अगर तीनों चीज़ों को ले लूँ, जेंडर भी ले लूँ, हाइट भी ले लूँ और वेट भी ले लूँ, मतलब तीन चीज़ों को देख रहे हैं हम, तो हम लोग क्या बोल देते हैं मल्टीवेरिएट, मत-, मतलब मल्टीपल वेरिएबल्स को क्या कर रहे हो आप लोग एग्जामिन। तो पेपर में यहाँ से भी क्वेश्चन आता है कि यूनिवेरिएट, बाइवेरिएट और मल्टीवेरिएट क्या होता है। I hope it is clear. Univariate में आप वन वेरिएबल को एनालिसिस करते हो, बाइवेरिएट में टू वेरिएबल को हम लोग क्या करते हैं, एग्जामिन करते हैं और उसका कॉज, इफेक्ट और रिलेशनशिप चेक करते हैं, राइट, जो कि यूनिवेरिएट में नहीं पॉसिबल होता क्योंकि वहां पे आप सिर्फ और सिर्फ एक ही इंडिविजुअल को क्या करते हो, examine. In case of multivariate हम लोगों ने क्या चेक किया, दो या दो से ज्यादा के रिलेशन को क्या चीज, अ, इम्पैक्ट डालती है या एग्जामिन करते हैं हम लोग, अ, उस वेरिएबल के अंदर, we call it as multivariate variable. I hope it is clear कि तीनों के तीनों वेरिएबल अब हमें क्लियर हो गए होंगे, यूनिवेरिएट, बाइवेरिएट और क्या मेरे पास मल्टीवेरिएट। तो मेरा जो जेड टेस्ट है वो किसके ऊपर बेस्ड है, यूनिवेरिएट एनालिसिस पे, है ना। यूनिवेरिएट मतलब सिर्फ और सिर्फ वन वेरिएबल के ऊपर ही क्या है ये बेस्ड है। तो हम लोग यहाँ पे कॉज एंड इफेक्ट नहीं देखेंगे, हम लोग क्या चीज़ रीड आउट करेंगे, सिर्फ एक इंडिविजुअल वेरिएबल को। चलें जी, चलो नेक्स्ट हमारे पास आता है कि जेड टेस्ट को हम लोग कैसे कंप्यूट करते हैं, मतलब जेड स्टैटिस्टिक्स है क्या। फॉर्मूला क्या है हमारे पास, X bar minus mu divided by standard error from mean, है ना, यही फॉर्मूला है, X bar minus mu divided by standard error from mean, यही फॉर्मूला है। अब ये मीन आपका क्या रिप्रेजेंट करता है, ये जो एक्स बार है ये रिप्रेजेंट करता है हमें सैंपल मीन, म्यू मेरा रिप्रेजेंट करेगा पॉपुलेशन मीन को, स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन, देखो हम, मैंने आपको पहले ही बोला था कि जब हमने मेजर्स पढ़े स्टैंडर्ड टेंडेंसी और डिस्पर्जन, वहां पे हमने क्या चीज़ देखी थी कि जो हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन है हम उसको सिग्मा के थ्रू दिखाते हैं, क्योंकि वो हमारा किसका होता है, पॉपुलेशन का। ध्यान रखना किसका होता है, पॉपुलेशन का। But under sampling and sampling distribution हम हमारा जो, अ, स्टैंडर्ड डेविएशन है वो क्या बन जाता है, स्टैंडर्ड एरर। तो standard error represent as a standard deviation in case of sampling and sampling distribution. I hope it is clear कि जेड स्टैटिस्टिक्स क्या है मेरे पास, mean minus mu upon standard error from mean. यहाँ पे जो मेरा एक्स बार है वो सैंपल मीन को रिप्रेजेंट करता है, म्यू मेरा पॉपुलेशन मीन को रिप्रेजेंट करता है और स्टैंडर्ड एरर फ्रॉम मीन मेरा किसको, स्टैंडर्ड डेविएशन को रिप्रेजेंट करता है, राइट। चलिए ये मेरे पास क्या होगा, जेड स्टैटिस्टिक्स। कई बार ये भी पूछ लेते हैं कि टी एफ और जेड स्टैटिस्टिक्स कौन से कौन से हैं, इसके मैच the followings करके बताओ। चलिए जी, अब जेड स्टैटिस्टिक्स क्या है मेरे पास, अभी हमने रीड आउट किया कि तभी लगेगा जब हमारे पास एन जो है क्या होगा, ग्रेटर देन थर्टी, मतलब अगर हमारा sample size thirty one, thirty two and above है तभी हम लोग क्या लगाएंगे, Z sample test, right. Next we have population variance is known. देखो जो आप न, हम लोग टी टेस्ट पढ़ के आए हैं वहां पे क्या पढ़ा हमने कि हमारे पास जो पॉपुलेशन वेरिएंस है मतलब हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन है वो क्या होता है, अननोन।
Right. But in case of Z test we have standard deviation is known, मतलब पॉपुलेशन वेरिएंस क्या होता है हमारे पास गिवन होता है अंडर जेड टेस्ट। तो ये सबसे बड़ा कंपैरिजन है यहाँ पे। चलिए, Z test is based on standard normal distribution. तो जेड टेस्ट किसके ऊपर बेस्ड है हमारा? स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन पे। इसके हम लोग अभी कंपैरिजन भी करेंगे टी, एफ और जेड का, राइट। उसके बाद हम लोग हमारे पास क्या है यहाँ पे एप्लीकेशंस देख लेते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि ये यूज़ कहाँ कहाँ होता है। एफ टेस्ट में आपने क्या पढ़ा था कि हम लोग कंपेयर करते हैं दो पॉपुलेशन वेरिएंस को, है ना, दो पॉपुलेशन वेरिएंस को हम लोग क्या करते हैं वहाँ पे चेक करते हैं। बट अंडर जेड टेस्ट या इसके एप्लीकेशन या यूजेस कौन से कौन से हैं? Number one, test of hypothesis about the population mean. आप लोग क्या चीज़ करते हो, एक इंडिविजुअल पॉपुलेशन मीन को क्या करते हो, चेक करते हो, या फिर टेस्ट करते हो आप लोग difference between two population means, मतलब mean one X bar one minus X bar two, या आप लोग ये चेक करते हो, या फिर आप क्या चेक करते हो, test of hypothesis about difference between two population standard deviation. अब देखो टू पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन का क्या मतलब हो गया, standard deviation one minus standard deviation two. I hope it is clear, क्योंकि हमें इस केस में स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन होती है जो कि टी टेस्ट में गिवन नहीं होती, राइट। तो ये हमारे पास क्या है, हम लोग दो पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन को भी चेक करते हैं, और क्या चेक करते हैं जी, पॉपुलेशन प्रोपोर्शन को, है ना, सैम्पल प्रोपोर्शन और पॉपुलेशन प्रोपोर्शन को हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, चेक करते हैं। या फिर एक और चीज करते हैं, test of hypothesis about difference between two population proportion, P one minus क्या करते हो, पी टू, है ना, याद है, पी वन माइनस क्या करते हो, पी टू। इसके सारे के सारे जो फॉर्मूलाज हैं गाइज, मैंने जो आपको पीडीएफ सेंड करी है उसके अंदर है कि इस इंडिविजुअल इंडिविजुअल के अंदर हम जेड स्टैटिस्टिक्स को कैसे कंप्यूट करेंगे। तो प्लीज़ उन फॉर्मूलाज के लिए वो आप पीडीएफ जो है वो रेफर कर लेना, राइट। कि इंडिविजुअल इंडिविजुअल जो हमारे पास test of hypothesis about population mean है या difference between two standard deviations है, इसके पास हमारे पास इंडिविजुअल इंडिविजुअल के कम से कम दो दो तीन तीन फॉर्मूलाज हैं, तो प्लीज़ एक बार चेक कर लेना। बट जो जेड स्टैटिस्टिक्स है वो कॉमन है हर एक के लिए ही, ठीक है, मतलब हर एक में डिफरेंट होगा थोड़ा सा, बट जो अंदर स्टैंडर्ड डेविएशन कंप्यूट करने के वेज हैं, डायरेक्ट मेथड, एक्चुअल मेथड और स्टेप डेविएशन, वो डिफरेंट डिफरेंट है। I hope it is clear. या तो सिंगल पॉपुलेशन मीन को चेक करते हो या टू पॉपुलेशन मीन्स को चेक करते हो, या फिर क्या चेक करते हो, टू पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन या एक सिंगल पॉपुलेशन प्रोपोर्शन या फिर दो पॉपुलेशन प्रोपोर्शन के डिफरेंस को।
अच्छा, जो हमारा जेड टेस्ट है ना, वो हम लोग क्या निकालते हैं, वन टेल टेस्ट और टू टेल टेस्ट, दोनों टेल्स के बेसिस पे हम लोग क्या कंप्यूट करते हैं हमारा जेड टेस्ट, है ना। मतलब वन टेल पे भी लगाएँगे और किस पे लगाएँगे, टू टेल पे भी। बट टी टेल टेस्ट में ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। बट जेड टेस्ट में ऐसा होता है कि हम लोग दोनों के दोनों टेस्ट जो है अप्लाई करते हैं in case of Z statistics. I hope इतना क्लियर हो गया। फिर हमारे पास यहाँ पे क्या आता है गाइस, कंपैरिजन, ठीक है। चलो सबसे पहला कंपैरिजन हमें दे रखा है टी टेस्ट और किसका, जेड टेस्ट का। चलिए टी टेस्ट और जेड टेस्ट, एक तो दोनों के दोनों क्या है हमारे पास, Parametric टेस्ट है नंबर वन, नंबर टू दोनों के दोनों क्या है, स्मॉल सॉरी टी टेस्ट मेरे पास क्या है, स्मॉल सैंपल टेस्ट है, और जेड टेस्ट मेरे पास क्या है, लार्ज सैंपल। स्मॉल सैंपल का मतलब हो गया कि मेरा जो एन है that is your, uh, sample, uh, जो साइज है वो क्या होगा, N is less than equal to thirty in case of T test, but in case of, uh, in case of Z test हमारे पास जो सैंपल साइज है वो N is greater than thirty होगा। तो हम लोग इसको क्या बोलते हैं, जेड टेस्ट को लार्ज सैंपल टेस्ट और टी टेस्ट को स्मॉल सैंपल टेस्ट। दूसरी मेरे पास जो चीज़ आती है यहाँ पे population variance, most important thing. T test में मैंने अभी आपको बताया आइदर पॉपुलेशन वेरिएंस और standard deviation both are unknown in case of your T test, but in case of Z test we both have known. तो आइदर स्टैंडर्ड डेविएशन और either population variance we both calculated from Z test, right, मतलब वो both given in Z test based on. अब जो हमारे पास टी टेस्ट है, हमने पहले भी डिस्कस किया था कि ये किस नेम के अंदर रखा गया है, पेन नेम के अंदर, तो उसका नाम क्या है, स्टूडेंट टी डिस्ट्रीब्यूशन भी हम लोग इसको बोलते हैं। जेड टेस्ट अभी हमने रीड किया, ये क्या है हमारे पास, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है, राइट। चलिए, T test is a type of parametric test that is applied to identify how the mean of two sets of data differ from one another. मतलब हम लोग क्या चेक करते हैं कि दो मीन्स को चेक करते हैं कि या दो डा-, डाटा के मीन्स को कि एक दूसरे से कैसे क्या है, डिफरेंट है। अब जेड हाइपोथेसिस भी Parametric है, बट हम लोग इसमें क्या चेक करते हैं, two data sets are differ, different from each other when variance is given और when variance is not given. T test में वेरिएंस गिवन नहीं होता, जेड टेस्ट में वेरिएंस गिवन होता। I hope it is clear. T test और जेड टेस्ट में अगर कंपैरिजन आ जाए तो I hope आप लोग अब आंसर कर पाएँगे उसका, ठीक है। मेन जो इसमें स्टूडेंट टी डिस्ट्रीब्यूशन के बेस्ड किस पे है, प्लस पॉपुलेशन वेरिएंस क्या है हमारे पास। In case of T test given नहीं होता, in case of Z test known होता है। I hope clear. But जो हम लोग, अ, कह रहे हैं कि mean of two test differ from one another, तो हम लोग वो टी टेस्ट में देखते हैं, ईच अदर वाला किस में देखते हैं हम लोग, हमारा जेड टेस्ट में। बट डिफरेंस सिर्फ इतना सा है कि एक में वेरिएंस गिवन होता है और एक में वेरिएंस गिवन नहीं होता। दूसरा सबसे बड़ा वेरी, अ, डिफरेंस क्या है कि सैम्पल साइज का। T test small sample size के लिए लगता है, Z test large sample size के लिए। चलिए समझ आ गया।
चलिए जी, नेक्स्ट मेरे पास है टी टेस्ट और कौन सा, एफ टेस्ट। टी टेस्ट और एफ टेस्ट। टी टेस्ट क्या है मेरे पास, दोनों के दोनों क्या है मेरे पास, स्मॉल सैंपल टेस्ट, ठीक है। और क्या है, Parametric टेस्ट। कब लगेंगे, जब मेरा सैंपल साइज एन जो है लेस देन इक्वल टू क्या होगा, 30, right. T test is a univariate hypothesis test that is applied when standard deviation is not known and the sample size is small. अभी हमने डिस्कस किया जब हमने जेड के साथ कंपेयर किया कि टी टेस्ट में स्टैंडर्ड डेविएशन नोन नहीं होता, ठीक है, और सैंपल साइज क्या होता है, स्मॉल। अगर कंपैरिजन करें एफ टेस्ट के साथ तो एफ टेस्ट जो है मेरे पास क्या है, स्टेटिस्टिकल टेस्ट है, जो क्या बताता है, अच्छा सिर्फ एक, सिर्फ एफ टेस्ट ही ऐसा टेस्ट है जो क्या बताएगा आपको, दो पॉपुलेशन वेरिएंस को जब हम लोग चेक करते हैं तो वो किसके अंदर चेक करते हैं, एफ टेस्ट के अंदर। और एफ टेस्ट क्या है मेरे पास, नॉर्मल, अ, पॉपुलेशन के जो हम वेरिएंस को चेक करेंगे, किसमें चेक करेंगे, एफ टेस्ट के अंदर, ठीक है। हम यहाँ पे मीन्स को चेक नहीं करते, मीन को हम चेक करते हैं टी टेस्ट और जेड टेस्ट के अंदर। चलिए अब टेस्ट स्टैटिस्टिक्स कौन सा लगता है, अभी हमने पढ़ के हटे कि जो टी टेस्ट है वो किस पे बेस्ड है, स्टूडेंट टी डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर, है ना। उसी बेसिस पे हम देखते हैं कि नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट करना है कि रिजेक्ट करना है। Same in case of F test, ये किस पे बेस्ड है, कॉन्टिन्यूस। तभी यहाँ पे कहता है कि एफ स्टैटिस्टिक्स फॉलोज, uh, सिनिडिकोर जो है F distribution under null hypothesis. तो जो एफ डिस्ट्रीब्यूशन है वो मेरा किस पे बेस्ड है, कॉन्टीन्यूस के ऊपर, है ना। किस पे बेस्ड है, कॉन्टीन्यूस पे। और जो टी टेस्ट है मेरे पास किसके, किस पे बेस्ड है, स्टूडेंट टी डिस्ट्रीब्यूशन पे, under pen name. Application, T test कहाँ कहाँ अप्लाई कर सकते हो, जब आप कंपेयर करते हो दो पॉपुलेशन के मीन को। This is really very important, right. But in case of F test, जब आप पॉपुलेशन वेरिएंस को चेक करते हो, हम लोग हमेशा क्या अप्लाई करते हैं, एफ टेस्ट। एफ टेस्ट कब लगता है, इंडिपेंडेंट पॉपुलेशन वेरिएंस के मी, अ, अ, सॉरी, इंडी, अ, जो हमारे पास इंडिपेंडेंट पॉपुलेशन वेरिएंस है उसको कंपेयर करने के लिए हम लोग चेक करते हैं एफ टेस्ट। जब दो पॉपुलेशन मीन को हमने चेक करना हो, आइदर इंडिपेंडेंट और either dependent, we can calculate it through T test. और आइदर सिंगल पॉपुलेशन मीन को भी अगर हमने चेक करना हो तो हम लोग कहाँ से चेक करते हैं, टी टेस्ट के अंदर, when sample size is N is less than equal to 30। I hope इतना समझ में आ गया होगा। आज हमारा जो Parametric टेस्ट है गाइस वो कवर, कवर अप हो गया है। टी टेस्ट, एफ टेस्ट और जेड टेस्ट क्या क्या होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग क्या करेंगे, हमारा काई स्क्वायर टेस्ट, राइट। तो I hope इतना क्लियर हो गया होगा आपको। So thank you so much guys.